अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? ये लेटर, लव लेटर हमें सुबह सुबह जो है ना रिसीव हो गया है। इसको ओपन करके देखते हैं इसमें है क्या। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था घर में स्पाइडर आ गए थे ना, छोटे छोटे, जिसकी वजह से बच्चे भी बड़े खौफजदा से हो गए हुए थे। तो लास्ट वीक उन लोगों ने स्प्रे कर दी थी। ये नोटिस अब इसी सिलसिले में आया था कि आप दोबारा से स्प्रे होगी फर्स्ट जून को, तो अपने कैबिनेट वगैरह सब कुछ खाली करें और तीन घंटे के लिए आप लोगों ने अपार्टमेंट छोड़ना है, तो अपार्टमेंट में आपने दाखिल नहीं होना। <laughs> चले जी खैर, ये तो फिर चलता ही रहता है। आ जाएँ, मैं आपको दिखाती हूँ। मेरी जो मदर इन लॉ है वो Pakistan se aye हैं और Pakistan से वो बच्चों के लिए जो है ईद के कपड़े वगैरह लेके आई हैं और साथ में हस्बैंड के लिए भी। और साथ में मैंने ना Bedsheet's मंगवाई थी। ये वाइट कलर की बेडशीट देख देख के ना यकीन करें कि हम इतने के बेज़ार हो चुके थे, मैं और मेरे हस्बैंड ना, कि बस मैं आपको क्या बताऊँ। ये चार महीने मैंने ये वाइट वाइट सी Bedsheet's देखी थी। मुझे तो बड़ी, मेरा दिल करे कलरफुल से, जो मैंने, मुझे Pakistan में भी पसंद नहीं थी, बड़े बड़े फूलों वाली कलरफुल सी, तो वो हालांकि मैं वहाँ पे पसंद नहीं करती ना, वो मेरा दिल करे कि मैं उस तरह की मेरे पास बेडशीट हूँ, वो वाली मैं बिछाऊँ, वो वाली देखूँ। यकीन करें दिल इतना कि उकता गया था। अच्छा, ये मेरे बेटों के लिए था, बच्चों के लिए थे। और ये जो कुर्ता शलवार थी, अब मैंने इसको अभी तक ओपन करके नहीं देखा कि इसमें वाइट कलर की जो शलवार कमीज़ है उसमें वाइट कलर का इनकी शलवार थी या कि वो सेम कलर के थे ना, तो स्टिल भी मैंने ओपन करके नहीं अभी तक देखा ना इनको, मैंने ऐसे ही रख दिया, एज it रख दिया ना। तो ये वाली जो शर्ट है ये मेरी मदर इन लॉ वापसी पे दुबई आई थी। मेरी जो जो सिस्टर इन लॉ हैं वो दुबई में होती हैं, उन्होंने मेरे हस्बैंड के लिए ये ईद के लिए ये शर्ट भेजी है। इसका कलर देखिए कितना खूबसूरत है, कितना अच्छा है। गर्मियों समर के हिसाब से तो बहुत ही प्यारा है, ग्रीन कलर बड़ा अच्छा ठंडा ठंडा सा लगता है। ये dress जो है ये हस्बैंड के लिए है, ये वो ईद पे पहनेंगे इंशाल्लाह। मैं ख़ुद भी बहुत ज़्यादा dress वगैरह लेके आई थी। अब देखिए मैं हस्बैंड के साथ जो है मैचिंग करके कोई इंशाल्लाह ईद पे कोई dress पहनूंगी, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी ना क्या पहनूंगी मैं बाकी dress वगैरह। अच्छा, इसके बाद बारी आ जाती है Bedsheet's की, जिसका बहुत ही बेचैनी के साथ मुझे इंतज़ार था।
तो आप लोगों ने बताना आप लोगों को कौन सी अच्छी लगी। वैसे हम जो देसी लोग हैं ना, हम लोगों को थोड़ी सी कलरफुल सी अच्छे से कलर वाली जो है ना वो बेडशीट वही अच्छी लगती है। समर के हिसाब से भी जो है ना वो दिल करता है ज़रा खिले खिले फ्लावर्स की फ्लावर वाली Bedsheet's हों। जिस तरह हमें कपड़ों में होता है ना, कपड़े भी समर के आप लोगों ने डिज़ाइन देखे हैं और विंटर के देखे हैं। विंटर के जो डिज़ाइन हैं वो इतने ख़ास नहीं होते, कलरफुल नहीं होते, लेकिन जो समर के डिज़ाइन होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा जो है ठंडे ठंडे से और बड़े कलरफुल से। अच्छा, हम ख़वातीन जो है ना, हम समर में ज़्यादा कपड़े लेती हैं। मैं तो ऐसे ही करती हूँ, आप लोग बताइएगा आप लोग भी ऐसे ही करते हैं। उसकी रीज़न ये होती है कि उनके डिज़ाइंस की वजह से ना हम लोग एक dress लेने की बजाय ना जो हमें और कलर अच्छे लगते हैं और डिज़ाइंस अच्छे लगते हैं तो उसकी वजह से हम लोग और शॉपिंग कर लेते हैं। इत, इत, मतलब एक सूट लेना है उसकी जगह हम तीन तीन चार चार सूट बना लेती हैं। तो सारी ख़वातीन, मेरा ख़्याल मोस्टली ख़वातीन यही करती हैं। तो ये वाली आदत किसकी है? <laughs> कौन इस तरह कपड़े कपड़े ज़्यादा बना लेता है समर में? आप लोगों ने मुझे कमेंट में लाजमी बताना है। अच्छा, इसके बाद वो शॉपर में कुछ और भी है, उसमें भी देख लेते हैं क्या है। अच्छा, मेरे हस्बैंड को ना बहुत ज़्यादा आदत है, उनको ग्लासेस वगैरह जो जितने भी हैं ना अपने, वो जहाँ पे भी जाते हैं ना वहाँ पे अपने ग्लासेस छोड़ आते हैं। तो अब यकीन करें कि यहाँ आए हुए में फोर मंथ्स हुए हैं, फोर मंथ्स में उन्होंने तकरीबन दो से तीन ग्लासेस जो है ना अपनी गुम भी कर ली है। गुम करने का मतलब ये है कि जहाँ पे जाते हैं वहीं छोड़ आते हैं। अच्छा, ये मेडिसिन भी हमने वहाँ से मंगवाई है, ये ना बहुत अच्छी है। अगर किसी के गुर्दे में पेन है या पथरी वगैरह रहती है ना तो ये उसके लिए बहुत ही बेस्ट है। ये सिर्फ आपने चार दस बारह जो है ना वो कतरे पानी में डिप करके ना दिन में तीन से चार दफ़ा ये पानी पीना है। मेरी मदर के और मेरी मदर इन लॉ के और मेरे ब्रदर इन लॉ के, उनके ना बहुत ज़्यादा पेन रहता था, तो ये उन्होंने यूज़ की थी। उसके बाद अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा पेन उनको हुआ नहीं है। तो तीनों का ही वो पथरी थी, अम्मी के भी थी और मेरी मदर इन लॉ के भी पथरी थी, तो मेरी देवर के भी पथरी थी। बाद में उनको जो है ज़रूरत ही नहीं पड़ी ना, अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हमने तो वैसे एक ही मंगवाया था, तो वो मेरा ख्याल है तीन ले आई हैं। <laughs> तीन ले आई, इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी। तो उसके बाद ना मैंने ये सारा कुछ समेटा, समेटने के बाद ना मेरी मेरे तो यकीन करें सब्र नहीं हो रहा था। मैंने तो बेडशीट बिछा के ही ना जान छोड़ी। फिर हाँ, क्या बताऊँ मैं आपको, कितना ज़बरदस्त लग रहा था मुझे ना इतने अरसे के बाद ऐसे कलरफुल सी बेडशीट बिछा हुआ देख के। अब आपसे लेते हैं इजाज़त। प्लीज़ जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी उसको लाइक कर दीजिएगा और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।